भाग्यनगरी हैदराबाद में उन्नीस सौ चौरासी के बाद अब सबसे कम वोटिंग दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव के दौरान देखने को मिली है। चुनाव आयोग ने कई प्रयास किए, स्थानीय लोगों ने कई प्रयास किए, संस्थाओं ने कई प्रयास किए और सभी नेताओं के प्रयास के बावजूद भी मतदाता नहीं पहुंचे मतदान करने। इतना कम प्रतिशत सालों के बाद देखा गया है, जो कि अपने आप में रिकॉर्ड माना जा रहा है। वैसे Telangana में ही कम वोटिंग हुई है, लेकिन सबसे कम वोटिंग हुई है अगर Telangana की माने तो हैदराबाद में। क्या कारण रहा कि लोग वोट देने नहीं गए? क्या कारण रहा कि मतदाताएं पोलिंग बूथ से दूरी बनाए रखी? चलिए Telangana की बात करें तो कुल साठ दशमलव वोटिंग दर्ज की गई है, जबकि हैदराबाद महानगर में जहां पर शिक्षित लोग हैं, जिसे हाईटेक सिटी कहा जाता है और हैदराबाद वैसे भी फेमस है, तो यहां पर चालीस के लगभग वोटिंग हुई है, मतलब उनतीस दशमलव चार नौ फीसदी लोग ही वोट डालने पहुंचे। हैदराबाद के याकूतपुरा विधानसभा क्षेत्र में सबसे कम वोटिंग हुई है, इकतीस दशमलव एक फीसदी लोगों ने वोट डाला है, जबकि हैदराबाद भी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में पचास फीसदी का आंकड़ा भी पार नहीं कर सका। हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने मतदान के अंतिम दिन तक लोगों से वोट करने की अपील की। सभी लोगों ने वोट करने की अपील की, नेताओं ने वोट करने की अपील की, स्वयंसेवी संस्थाओं ने भी कई मुहिम छेड़ी, निर्वाचन आयोग की तरफ से भी लगातार अपील की जाती रही, इसके बावजूद भी लोग नहीं पहुंचे। इसका क्या कारण हो सकता है? सबसे बड़ा कारण माना जा रहा है कि बीजेपी और ए I am I am के बीच जो बयानबाजी होती है उससे यहाँ के लोग परेशान हो चुके हैं। जिस तरह से सांप्रदायिक रंग दिया जाता है, हर चीज़ को समाज से लेके जोड़ा जाता है और हर चीज़ को धर्म से लेके जोड़ा जाता है, तो शायद हैदराबाद के शांति प्रिय लोगों को ये पसंद नहीं आई। दूसरा कारण ये भी रहा कि वे अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं सभी राजनीतिक पार्टियों से, तो वे नहीं चाहते हैं कि नोटा को वोट दें। अगर नोटा को वोट देने के लिए जाना है, इससे अच्छा घर में बैठें। इस लिहाज से भी लोग नहीं गए वोट देने, लिहाजा खामोश रहकर उन्होंने घर में बैठना ही बेहतर समझा। एक कारण गर्मी भी बताई जा रही है कि काफ़ी गर्मी के चलते भी लोग मतदान केंद्र नहीं पहुंचे। ये छोटा कारण हो सकता है, लेकिन बड़ा कारण वही है कि जो बयानबाजी हो रही है, जिस तरह का माहौल हो रहा है, उसे लोगों ने स्वीकार नहीं किया और राजनीतिक दलों से दूरी बनाए रखी। और हो सकता है ये कम वोटिंग इस बार कई कई पार्टियों को भारी पड़े, जो लगातार सालों से लोगों के ऊपर राज करती आई है, दबाव बनाती आई। कई बड़े उलटफेर हो सकते हैं। हालांकि इसकी गणना के बाद ही इसके बारे में जानकारी आएगी, लेकिन इसे काफ़ी ख़राब माना जा रहा है इतनी कम वोटिंग को। और हैदराबाद के पुराने शहर की बात करें तो यहाँ अभी भी साक्षरता दर कम है, पढ़े लिखे लोग कम है, ये भी एक बड़ा कारण है।